तो ये है car controller part two and आज की वीडियो में हम काफी सारे कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करेंगे। हम बात करेंगे कैसे हम कार को Input System प्रोवाइड करते हैं एंड कैसे फिर उसे इनपुट के बेस पर मूवमेंट प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे Camera Movement के बारे में, कैसे हम कैमरा को मूवमेंट प्रोवाइड करते हैं ताकि वो हमारी कार को फॉलो करे। पर उससे पहले अगर आप चाहते हो कि tutorial ऐसे आते नहीं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। सबसे पहले हम हमारी कार को Input System प्रोवाइड करेंगे। कैसे प्रोवाइड करेंगे उसके लिए हम एडिट के ऊपर क्लिक करेंगे, प्रोजेक्ट सेटिंग में जाएंगे एंड यहाँ पर देखो जो हमारा ये इनपुट मैनेजर हमें देखने को मिलता है, यही Unity का इनबिल्ट Input System है। हमें क्या करना है, बस इस इनपुट मैनेजर को एक्सेस करना है। कहां पर हमें इसे एक्सेस करना है, हमारी कार controller स्क्रिप्ट के अंदर, क्योंकि हम हमारी कार को Input System प्रोवाइड करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें हमारी कार controller स्क्रिप्ट में उस इनपुट मैनेजर को एक्सेस करना पड़ेगा। कैसे हम एक्सेस करते हैं उसके लिए हमें एक इनबिल्ट मेथड देखने को मिलता है जो कि है input dot get axis method. हम इस मेथड की हेल्प से क्या कर सकते हैं, जो हमारा ये इनपुट मैनेजर है इसे हम एक्सेस कर सकते हैं हमारी कार controller स्क्रिप्ट में। तो हम क्या करेंगे, इसे एक्सेस कर लेंगे। उसके लिए हम फिक्स्ड अपडेट मेथड के बाद एक न्यू मेथड क्रिएट करेंगे जो कि होगा देखो वॉइड गेट इनपुट एंड उसके बाद पेरेंथेसिस एंड कर्ली ब्रेसेस। ठीक है, तो हमने क्या कर लिया, गेट इनपुट के नाम से एक मेथड क्रिएट कर लिया। अब इस मेथड के अंदर हम हमारे इनपुट मैनेजर को एक्सेस करेंगे। कैसे हम एक्सेस करेंगे उसके लिए यहाँ पर लिखेंगे देखो हम input dot get axis method and उसके बाद पेरेंथेसिस एंड सेमीकोलन। अब इस मेथड में हम कुछ वैल्यू पास करेंगे और वो वैल्यू क्या होगी, वो होगी एक्सिस नेम, जो कि एक स्ट्रिंग वैल्यू है। तो वो एक्सिस नेम मैं कहां से गेट करूंगा, वो हमारा जो ये इनपुट मैनेजर है, यहां पर देखो हमें एक्सिस देखने को मिलते हैं, horizontal axis and vertical axis. तो अभी के लिए जो हमारा ये वर्टिकल एक्सिस है उसके नेम को मैं यहां से कॉपी करूंगा एंड यहां पर हमारे इस मेथड के अंदर डबल कोट्स में उसे मैं यहां पर पास कर दूंगा। अब बिल्कुल ऐसे ही मैं हॉरिजॉन्टल इनपुट को एक्सेस करूंगा। कैसे मैं एक्सेस करूंगा उसके लिए अगेन मैं यहां पर लिखूंगा देखो input dot get axis method and उसके बाद फिर से हम यहाँ पर देंगे parenthesis and semicolon and अब हम यहाँ देंगे डबल कोट्स। अब इस डबल कोट्स के अंदर यहाँ पर हम क्या पास करेंगे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस। तो मैं क्या करूंगा देखो अगेन मैं हमारे इनपुट मैनेजर में आऊंगा, यहाँ पर देखो जो हमारा ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस का नेम है उस नेम को मैं यहाँ से कॉपी करूंगा एंड यहाँ पर उसे देखो मैं पेस्ट कर दूंगा। ठीक है, अब ये मेथड काम क्या करते हैं इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो जो हमारा ये फर्स्ट मेथड है ये वर्टिकल इनपुट के लिए, यानी कि जब मैं हमारे कीबोर्ड से अप एरो की, डाउन एरो की प्रेस करूंगा, डब्ल्यू की या फिर एस की प्रेस करूंगा, तब हमारा ये मेथड कॉल होगा। बिल्कुल ऐसे ही जो हमारा ये नेक्स्ट मेथड है ये हॉरिजॉन्टल इनपुट के लिए, यानी कि जब मैं हमारे कीबोर्ड से Right एरो की, Left एरो की प्रेस करूंगा या फिर ए की, डी की प्रेस करूंगा, तब हमारा ये मेथड कॉल होगा। ओके, एंड जब ये मेथड कॉल होंगे तब हमारे पास ये हमें कुछ वैल्यू रिटर्न करेंगे और वो वैल्यू क्या होगी, वो वैल्यू होगी देखो माइनस वन और वन की रेंज में। तो हम क्या करेंगे, उन वैल्यूज को स्टोर करने के लिए दो वेरिएबल्स क्रिएट करेंगे। ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, फर्स्ट वेरिएबल क्रिएट करूंगा फ्लोट टाइप का एंड उसे मैं नेम दे दूंगा वर्टिकल इनपुट, ठीक है, उसके बाद सेमी कॉलन, एंड फिर मैं अनदर वेरिएबल क्रिएट करूंगा फ्लोट टाइप का, जो कि होगा हॉरिजॉन्टल इनपुट के लिए। तो हमने क्या कर लिया, दो वेरिएबल्स क्रिएट कर लिए। अब हम क्या करेंगे, जो वर्टिकल इनपुट वाला वेरिएबल है उसे हम यहाँ से कॉपी करेंगे एंड यहाँ पर देखो उसे मैं पेस्ट कर दूंगा, उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा। फिर मैं हॉरिजॉन्टल इनपुट वाले वेरिएबल को कॉपी करूंगा एंड उसे मैं नेक्स्ट लाइन पे पेस्ट कर दूंगा एंड उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा। हम क्या करेंगे, जो हमारे पास ये मेथड हमने क्रिएट किया है इनपुट को गेट करने के लिए, इसे हमें कॉल भी कराना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, अभी के लिए इसे जो हमारी फिक्स्ड अपडेट मेथड है यहाँ पर उसे हम कॉल करा लेंगे। तो मैं इस मेथड को यहाँ से कॉपी करूंगा एंड यहाँ पर इसे मैं पेस्ट कर दूंगा एंड उसके बाद सेमी कॉल, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, गेट इनपुट के नाम से मेथड क्रिएट कर लिया जिससे हम इनपुट्स को गेट कर रहे हैं। ओके, अब हम इस इनपुट के बेस पर हमारी कार को मूव करना चाहते हैं, तो वो हम कैसे करेंगे। देखो हमारी कार को हम मूव कैसे करा रहे हैं, हमारे इस मोटर फोर्स मेथड की हेल्प से, क्योंकि यहाँ पर हमने देखो ये लॉजिक लिखा है कि जब हम व्हील कोलाइडर्स को, फ्रंट के व्हील कोलाइडर्स को हम मोटर टॉर्क प्रोवाइड करते हैं तो उससे क्या होता है, हमारी गाड़ी मूव करती है। तो मैं क्या करूंगा, इसे मैं अब इनपुट के बेस पर मूव करना चाहता हूं। किस इनपुट के बेस पर, वर्टिकल इनपुट के बेस पर। तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा ये वर्टिकल इनपुट का वेरिएबल है इसे मैं यहां से कॉपी करूंगा एंड यहां पर ना मैं इसे 10 के बाद मल्टीप्लाई कर दूंगा दोनों व्हील कोलाइडर्स को, ठीक है। अब देखो इससे होगा क्या, देखो जब हम हमारे कीबोर्ड से कोई वर्टिकल इनपुट देंगे, यानी कि हम W की या S की प्रेस करेंगे, अभी के लिए मान लेते हैं हम W की प्रेस करते हैं, तब हमारे पास कुछ पॉजिटिव वैल्यू रिटर्न होगी हमारे इस मेथड की वजह से। मान लेते हैं कि वो वैल्यू है पॉजिटिव वन, ओके, और वो पॉजिटिव वन हमारे इस वर्टिकल इनपुट नाम के वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएगा और हम इस वेरिएबल को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, और जब ये पॉजिटिव वन टेन से मल्टीप्लाई होगा तब क्या होगा, हमारी गाड़ी टेन की फोर्स से आगे मूव करेगी। एंड अगर मैं यहाँ पर देखो एस की प्रेस करता हूँ तब क्या होगा, हमारे पास नेगेटिव वन वैल्यू रिटर्न होगी और हमारे पास यहाँ पे नेगेटिव वन वैल्यू स्टोर होगी और हमारी गाड़ी नेगेटिव टेन की स्पीड से मूव करेगी, यानी कि वो पीछे को मूव करेगी। एंड अगर मैं कोई भी इनपुट नहीं दूंगा तब हमारे पास जो हमारा ये मेथड है ये जीरो की वैल्यू रिटर्न करेगा और यहाँ पे जीरो स्टोर होगी। और अगर मैं टेन को जीरो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी कि हमारी गाड़ी मूव नहीं करेगी। ओके, अब इसे मैं चेक भी कर सकता हूँ। इसे मैं देखो कंट्रोल सेव करूंगा। अब अगेन मैं हमारे यूनिटी गेम इंजन पे आऊंगा। अब यहाँ पर देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखो क्या होगा कि अब अगर मैं हमारे कीबोर्ड से W की प्रेस करता हूँ तब देखो होगा हमारी गाड़ी आगे मूव करने लग जाएगी। एंड अगर मैं हमारे कीबोर्ड से देखो S की प्रेस करता हूँ तब देखो होगा कि जो हमारी गाड़ी है अब वो पीछे को मूव करने लग जाएगी, यानी कि हमने हमारी कार को कीबोर्ड से इनपुट प्रोवाइड कर दी आगे पीछे मूव करने के लिए। लेकिन जो अभी फोर्स अप्लाई हो रही है ना हमारी गाड़ी के ऊपर वो थोड़ी कम है, तो हम क्या करेंगे इसे थोड़ा सा ज़्यादा कर लेंगे। एंड उसके लिए हम अगेन देखो हमारी कार कंट्रोलर स्क्रिप्ट में आएंगे एंड यहाँ पर देखो हम टेन की फोर्स से हमारी गाड़ी को आगे पीछे मूव कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर फोर्स बढ़ा देंगे, लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे इसके लिए भी एक अलग से वेरिएबल क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं टॉप पर एक वेरिएबल क्रिएट करूंगा पब्लिक, एंड उसके बाद हम देंगे टाइप जो कि होगी फ्लोट, एंड नेम उसे हम देंगे मोटर फोर्स एंड उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा अभी के लिए हंड्रेड एफ एंड उसके बाद सेमी कॉलन। ओके, अब देखो जो हमारा ये मोटर फोर्स वेरिएबल है उसे मैं यहाँ से कॉपी करूंगा एंड जहां पर हमने टेन एफ की फोर्स पास की थी वहां पर हम इस मोटर फोर्स को पास कर देंगे। ओके, अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा। अब यहाँ पर देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखो क्या होगा कि अब अगर मैं हमारी गाड़ी को आगे मूव करता हूँ तो हमारी गाड़ी देखो फास्ट आगे मूव करेगी एंड मैं पीछे मूव करता हूँ तो हमारी गाड़ी पीछे फास्ट मूव करेगी एंड यही हमें चाहिए था। ठीक है, तो हमने हमारी गाड़ी को आगे पीछे तो मूव करा दिया। अब हमें क्या करना है, हमारी गाड़ी को Right एंड लेफ्ट की मूवमेंट प्रोवाइड करनी है। तो वो हम कैसे करेंगे, उसके लिए आप एक चीज सोचो कि रियल लाइफ में जब एक गाड़ी Right और लेफ्ट मूव करती है तो वो कैसे मूव करती है, उसके व्हील्स की वजह से, क्योंकि हम क्या करते हैं उसके व्हील्स को Right और लेफ्ट मूव करते हैं तब जो हमारी गाड़ी है वो Right और लेफ्ट मूव करती है। तो यहाँ भी हम वही चीज करने वाले हैं। हम क्या करेंगे, हमारी गाड़ी के जो फ्रंट व्हील हैं उसे हम वाई एक्सिस पे देखो अगर रोटेट करते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, हमारी गाड़ी को Right और लेफ्ट मूवमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं। तो हम इसे रोटेट कर देंगे। कैसे हम रोटेट करेंगे, देखो उसके लिए ना हमें एक इनबिल्ट प्रॉपर्टी मिलती है wheel collider dot steering angle के नाम से एंड इस प्रॉपर्टी की हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हमारे व्हील कोलाइडर को वाई एक्सिस पे रोटेशन प्रोवाइड कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस प्रॉपर्टी को यूज करेंगे हमारे कार के व्हील्स को वाई एक्सिस पर रोटेशन प्रोवाइड करने के लिए। ओके, तो वो मैं कैसे करूंगा, उसके लिए अगेन देखो हम हमारी कार कंट्रोलर स्क्रिप्ट में आएंगे एंड यहाँ पर सबसे पहले अगेन मैं एक और मेथड क्रिएट करूंगा इस मोटर फोर्स मेथड के बाद। सबसे पहले मैं लिखूंगा देखो वॉइड एंड उसके बाद हम देंगे नेम। नेम हम क्या देंगे, स्टीयरिंग, क्योंकि गाड़ी को हम काइंड ऑफ स्टीयरिंग प्रोवाइड करें। ठीक है, तो हमने स्टीयरिंग के नाम से मेथड क्रिएट कर दिया। अब इस मेथड में हम वो व्हील कोलाइडर्स प्रोवाइड करेंगे जिन्हें हमें रोटेशन प्रोवाइड करनी है। कौन से व्हील कोलाइडर्स हैं, front right wheel collider and front left wheel collider. तो क्या करूंगा मैं यहाँ पे सबसे पहले लिखूंगा फ्रंट Right व्हील कोलाइडर, ठीक है, एंड उसके बाद लगाऊंगा मैं डॉट एंड अब मैं जो हमारी स्टीयरिंग एंगल की प्रॉपर्टी है उसे एक्सेस करूंगा एंड उसके बाद मैं इक्वल टू लिखूंगा इसे थर्टी एफ। ठीक है, तो हमने ऐसे क्या कर लिया, फ्रंट Right व्हील कोलाइडर को थर्टी एंगल प्रोवाइड कर दिया। बिल्कुल ऐसे ही अब मैं क्या करूंगा, नेक्स्ट लाइन पे लिखूंगा front left wheel collider and उसके बाद अगेन स्टीयरिंग एंगल एंड उसे भी मैं कर दूंगा थर्टी एफ एंड उसके बाद सेमी कॉलन। ओके, तो ऐसे हमने क्या कर दिया, फ्रंट Right व्हील कोलाइडर को and front left wheel collider को थर्टी एंगल प्रोवाइड कर दिया। अब ना हम चेक करना चाहते हैं कि क्या एक्चुअली में हमारे व्हील्स को थर्टी एंगल प्रोवाइड होगा या नहीं होगा। तो उसके लिए ना सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा स्टीयरिंग मेथड है इसे मैं कॉल करा लूंगा फिक्स्ड अपडेट मेथड में, क्योंकि ऐसे ही एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इसे फिक्स्ड अपडेट मेथड के अंदर कॉल करा दूंगा। ओके, अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा।
अब यहाँ पर देखो, अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखो क्या होगा कि अब जो हमारी कार है उसके जो व्हील्स हैं वो देखो, वो हमारे जो व्हील्स हैं दोनों के दोनों व्हील्स 30 के एंगल पर हो जाते हैं वाई एक्सिस में। ओके, लेकिन हमें 30 के एंगल पे थोड़ी ना रोटेशन प्रोवाइड करनी है, हमें हमारे व्हील्स को इनपुट के बेस पर रोटेशन प्रोवाइड करनी है। तो वो हम कैसे करेंगे, उसके लिए बहुत ही सिंपल है। आपको करना क्या है, जैसे हम देखो यहाँ पर वर्टिकल इनपुट को मल्टीप्लाई करते हैं मोटर फोर्स से, ताकि हम इनपुट के बेस पर हमारी गाड़ी को कुछ फोर्स अप्लाई कर सकें, जिसके बेस पर हमारी गाड़ी आगे पीछे मूव करेगी। बिल्कुल ऐसे ही हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जो हमारे ये एंगल्स हमने प्रोवाइड किए हैं, यहाँ पर हम इसे हॉरिजॉन्टल इनपुट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा ये हॉरिजॉन्टल इनपुट वेरिएबल है उसे मैं यहाँ से कॉपी करूंगा एंड यहाँ पर 30 के बाद इसे मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा हॉरिजॉन्टल इनपुट को। उसके बाद फिर से मैं सेकंड वाले को भी यहाँ पर इसे मल्टीप्लाई कर दूंगा हॉरिजॉन्टल इनपुट को। इससे क्या होगा कि जब हम हॉरिजॉन्टल इनपुट देंगे उसके बेस पर क्या होगा कि हमारी गाड़ी के जो व्हील्स हैं वो 30 के एंगल तक, ये मैक्सिमम एंगल होगा, 30 के एंगल तक रोटेट होंगे वाई एक्सिस पर। ओके, और इसे हम चेक भी कर सकते हैं, जिसके लिए मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा। अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं, अब देखो क्या होगा कि अब अगर मैं हमारे कीबोर्ड से डी की प्रेस करूंगा तो जो हमारे व्हील्स हैं वो Right की तरफ रोटेट हो जाएंगे वाई एक्सिस पे, और रोटेशन कितनी होगी 30। एंड अगर मैं ए की प्रेस करूंगा तब देखो क्या होगा, जो हमारे व्हील्स हैं वो लेफ्ट की तरफ रोटेट हो जाएंगे और एंगल कितना होगा माइनस थर्टी, और यही हमें चाहिए था। ओके, आप देखो अगर मैं हमारी गाड़ी को आगे मूव करता हूं तो आगे मूव करेगी, Right की तरफ मूव करता हूं Right की तरफ मूव करेगी, लेफ्ट की तरफ मूव करता हूं लेफ्ट की तरफ मूव करेगी। तो हमने हमारी गाड़ी को इनपुट के बेस पर आगे पीछे Right Left Movement प्रोवाइड कर दी एंड यही हमें चाहिए था। अभी एक चीज़ और हम ठीक कर लेंगे। हम क्या करेंगे, देखो अगेन जो हमारी Car Controller स्क्रिप्ट है यहाँ पर हम आएंगे, यहाँ पर अभी देखो जो हमने एंगल दिया है 30, उसे भी हम क्या करेंगे एक वेरिएबल में स्टोर कर लेंगे। कैसे हम स्टोर करेंगे, देखो यहाँ पर हम एक अनदर वेरिएबल क्रिएट करेंगे पब्लिक, ठीक है, एंड उसे हम टाइप देंगे फ्लोट एंड नेम उसे हम क्या देंगे स्टीयरिंग एंगल, ठीक है, एंड उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा अभी के लिए थर्टी एफ एंड उसके बाद सेमी कॉलन, ठीक है। तो ऐसे हमने क्या कर लिया, स्टीयरिंग एंगल के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट कर दिया एंड उसका अभी के लिए एंगल हमने रखा है 30। ओके, अब मैं क्या करूंगा, जो हमारा ये स्टीयरिंग एंगल वेरिएबल है इसे मैं यहाँ से कॉपी करूंगा एंड इसे कहां पर मैं पेस्ट करूंगा, जहां पर हम 30 एंगल दे रहे हैं। तो फर्स्ट वाले को भी मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करूंगा एंड सेकंड वाले की जगह पर भी मैं ऐसे पेस्ट कर दूंगा। ओके, अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा। अब यहाँ पर देखो जो हमारी Car Controller स्क्रिप्ट है उसमें हमें मोटर फोर्स देखने को मिल जाएगी एंड स्टीयरिंग एंगल देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इन्हें हमने एज अ पब्लिक वेरिएबल रखा था। ओके, और इसे रखने का मतलब ये था कि ताकि हम इंस्पेक्टर से ही हमारी कार की मूवमेंट स्पीड को और उसकी रोटेशन स्पीड को चेंज कर सके अपने अकॉर्डिंग जैसे हम चाहें, ठीक है। तो ऐसे हमने क्या कर लिया, ऐसे हमने हमारी कार को Input System प्रोवाइड कर दिया जिसके बेस पर हम हमारी कार को मूव कर सकते हैं, ऐसे जैसे रियल लाइफ में एक कार मूव करती है। लेकिन अभी हम देखें कि जो हमारी कार है वो तो मूव कर जाती है, बट जो हमारा कैमरा है वो वहीं पर रहता है।
जबकि अगर आपने कोई जी टी ए फाइव जैसी गेम खेली है तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि जब कार मूव करती है तो पीछे पीछे उसके कैमरा मूव करता है, और हम भी चाहते हैं कि जो हमारी कार है उसके साथ साथ हमारा ये कैमरा भी मूव करे। तो इस चीज़ को हम कैसे अचीव करें? देखो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे मेन कैमरा को बिहेवियर प्रोवाइड करेंगे, यानी कि स्क्रिप्ट प्रोवाइड करेंगे। कैसे हम प्रोवाइड करेंगे, उसके लिए देखो हम स्क्रिप्ट फोल्डर में आएंगे, यहाँ पर हम Right क्लिक करेंगे, क्रिएट पर जाएंगे एंड एक new C sharp script create कर लेंगे एंड इसे हम रीनेम कर देंगे फॉलो कार। ओके, इससे क्या हो जाएगा, हमारे पास फॉलो कार के नाम से स्क्रिप्ट क्रिएट हो जाएगी। अब मैं क्या करूंगा, जो हमारी ये स्क्रिप्ट है इसे मैं हमारे मेन कैमरा के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, जिससे कि ये स्क्रिप्ट इसका एक कंपोनेंट बन जाएगी। ओके, अब हम क्या करेंगे, हमारी फॉलो कार स्क्रिप्ट को ओपन करेंगे। तो ये रही हमारी स्क्रिप्ट। अब इस स्क्रिप्ट की हेल्प से हम हमारे मेन कैमरा को बिहेवियर प्रोवाइड करना चाहते हैं कि वो हमारी कार के पीछे पीछे मूव करे। तो इस चीज़ को हम कैसे अचीव करेंगे, देखो इसके लिए ना सबसे पहले हमें एक ये फर्स्ट मेथड देखने को मिलता है जो कि है transform dot look at method. अब जैसे कि इस मेथड का नेम सजेस्ट करता है, इसके हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, हमारे कैमरा को बिहेवियर प्रोवाइड कर सकते हैं कि वो हमेशा हमारी कार की तरफ देखता रहे। तो अभी के लिए तो हम इसी को अचीव कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, हमारी फॉलो का स्क्रिप्ट पर आएंगे एंड यहाँ पर जो हमारा ये अपडेट मेथड है, इस मेथड के अंदर हम जो हमारा transform dot look at method है उससे हम कॉल करेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगा देखो transform dot look at method, ठीक है। अब जो हमारा ये मेथड है, इस मेथड की पेरेंथेसिस में हम क्या पास करेंगे, यहां पर हम पास करेंगे क्या, टारगेट ट्रांसफॉर्म, यानी कि जिस ट्रांसफॉर्म की तरफ हम देखना चाहते हैं वो यहां पर हम पास करते हैं। और वो ट्रांसफॉर्म क्या है, वो है हमारी कार का ट्रांसफॉर्म, क्योंकि हम हमारे मेन कैमरा को चाहते हैं कि वो हमारी कार की तरफ देखे। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, हमारी मारुति कार का ट्रांसफॉर्म चाहिए हमारे इस फॉलो कार स्क्रिप्ट में। तो उसे मैं कैसे गेट करूंगा, वेरिएबल की हेल्प से। तो यहाँ पर मैं एक वेरिएबल क्रिएट करूंगा पब्लिक एंड टाइप उसे मैं दूंगा ट्रांसफॉर्म एंड उसे हम क्या देंगे, कार ट्रांसफॉर्म एंड उसके बाद सेमी कॉलन। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये कार का ट्रांसफॉर्म है उसे हम यहाँ से कॉपी करेंगे एंड हमारे लुक एट मेथड के अंदर इसे हम पास कर देंगे, ठीक है। अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा। अब यहाँ पर देखो हम हमारे मेन कैमरा के ऊपर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर देखो जो हमारी फॉलो कार स्क्रिप्ट है, यहाँ पर हमारे पास ये स्लॉट बन जाएगा कि मुझे भाई वो कार ट्रांसफॉर्म प्रोवाइड करो। तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा ये कार ट्रांसफॉर्म है उसे मैं यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा। अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखो क्या होगा कि अब जो हमारा लुक एट मेथड है उस मेथड की हेल्प से जो हमारा कैमरा है देखो वो हमारी कार की तरफ देखता रहेगा। कार को मैं जिधर भी मूव करता हूँ कैमरा हमेशा हमारी कार की तरफ ही देखता रहेगा। देखो अभी देखने में ये सही से नहीं लग रहा है क्योंकि जो हमारा ग्राउंड है अभी वो खाली है। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो जो हमारा ये ग्राउंड है इसके ऊपर कुछ बिल्डिंग्स क्रिएट कर लूंगा, बेसिक बिल्डिंग यानी कि क्यूब्स। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे हमारे हायरार्की में Right क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर मैं थ्री डी ऑब्जेक्ट्स में जाऊंगा एंड एक क्यूब को सिलेक्ट कर लूंगा। एंड then हम क्या करेंगे, जो हमारा क्यूब है इसे हम स्केल कर देंगे एक्स एक्सिस पे, थोड़ा सा वाई एक्सिस पे, थोड़ा सा हम जेड एक्सिस पे, ताकि हम इसे बिल्डिंग की फॉर्म दे सकें, ठीक है। एंड उसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारी ये बिल्डिंग सी बन जाती है इसे हम क्या करेंगे, थोड़ा सा साइड की तरफ मूव कर देंगे। इसी को मैं डुप्लीकेट कर दूंगा और आगे मूव कर दूंगा, डुप्लीकेट कर दूंगा, मूव कर दूंगा, डुप्लीकेट कर दूंगा। हम काइंड ऑफ देखो बिल्डिंग्स फॉर्म कर रहे हैं।
ताकि हम एक अच्छा पर्सपेक्टिव ले सकें कि जो हमारा लुक एट मेथड है वो आखिर काम कैसे करता है। तो हम इसे यूज करते रहेंगे। एंड अब देखो हमारे पास काफी बिल्डिंग्स हो चुकी हैं। अब मैं क्या करूंगा, प्ले बटन के ऊपर क्लिक करूंगा एंड अब हम अच्छे से देख सकते हैं कि जो हमारा लुक एट मेथड है वो काम क्या करेगा। कि अब अगर मैं हमारी कार को मूव करता हूं तो जो हमारा मेन कैमरा है वो हमेशा हमारी कार की तरफ ही देखता रहेगा। इवन दो अगर हमारी जो कार है वो बिल्डिंग्स के पीछे भी चली जाती है तब भी जो हमारा कैमरा है हमेशा हमारी कार को ही देखता रहेगा। एंड यही हमें चाहिए था, ठीक है। तो हमने क्या कर लिया, हमने लुक एट मेथड की हेल्प से हमारे मेन कैमरा को बिहेवियर प्रोवाइड कर दिया कि वो हमेशा हमारी कार की तरफ ही देखता रहे। ओके, तो हमने एक चीज को तो अचीव कर लिया। अब आती है नेक्स्ट चीज, और नेक्स्ट चीज ये है कि हम ये ही नहीं चाहते कि वो हमारा कैमरा हमारी कार की तरफ देखे, हम चाहते हैं कि वो हमारी कार के पीछे पीछे मूव भी करे। तो अब उस चीज को हम कैसे अचीव करेंगे, उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारी कार की बैक साइड पे एक पॉइंट लेंगे, ठीक है, एंड हमारे कैमरा को कहेंगे कि भाई तू उस पॉइंट पे जाके हमारी कार को देख। इस चीज को हम कैसे अचीव करेंगे उसके बारे में बात करते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, जो हमारी देखो मारुति कार है उसके ऊपर मैं Right क्लिक करूंगा एंड यहाँ पर मैं एक एम्प्टी गेम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लूंगा जो कि इसका एक चाइल्ड गेम ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। अब इस चाइल्ड गेम ऑब्जेक्ट को मैं हमारी कार की बैक साइड पे सेट करूंगा। कैसे मैं सेट करूंगा, उसके लिए मैं यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करूंगा एंड इसे किसी भी एक डायरेक्शन में मूव कर लूंगा एंड मैं हमारी कार के ऊपर फोकस कर लूंगा। ओके, एंड अब जो हमारा ये एम्प्टी गेम ऑब्जेक्ट है उसके ऊपर मैं क्लिक करूंगा एंड इस एम्प्टी गेम ऑब्जेक्ट को मैं हमारी कार की बैक साइड पे देखो यहाँ पर हम इसे सेट कर लेंगे। अभी के लिए हम इसे यहीं पे सेट कर लेते हैं, बाद में हम इसे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे जैसे हमें चाहिए। ओके, अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये गेम ऑब्जेक्ट है इसे हम रीनेम कर देंगे कैमरा पॉइंट, ठीक है। तो हमने देखो ये कैमरा पॉइंट के नाम से गेम ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लिया। अब हम चाहते हैं कि इस पोजीशन से हमारा जो मेन कैमरा है वो हमारी कार की तरफ देखे। ओके, तो मैं क्या चाहता हूँ कि जो हमारे कैमरा पॉइंट की पोजीशन है उससे मैं हमारे मेन कैमरा की पोजीशन को असाइन करना चाहता हूँ। तो वो मैं कैसे करूँगा, उसके लिए सबसे पहले मुझे इस कैमरा पॉइंट का ट्रांसफॉर्म चाहिए होगा। तो मैं क्या करूँगा, हमारी स्क्रिप्ट पर आऊँगा एंड उस ट्रांसफॉर्म को गेट करूँगा। कैसे, वेरिएबल की हेल्प से। तो यहाँ पर मैं वेरिएबल क्रिएट करूँगा पब्लिक टाइप, उसे मैं दूंगा ट्रांसफॉर्म एंड उसे हम क्या देंगे, कैमरा पॉइंट ट्रांसफॉर्म एंड उसके बाद सेमीकॉलन। अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा। अब यहाँ पर देखो जो हमारा मेन कैमरा है इसके अंदर जो हमारी फॉलो कार स्क्रिप्ट है यहाँ पर हमारे पास स्लॉट बन जाएगा कि मुझे कैमरा पॉइंट का ट्रांसफॉर्म प्रोवाइड करो। तो मैं क्या करूंगा, जो हमारा ये कैमरा पॉइंट है उसे मैं यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दूंगा, जिससे क्या हो जाएगा, हमारे इस कैमरा पॉइंट ट्रांसफॉर्म वेरिएबल के अंदर एक्चुअल ट्रांसफॉर्म आ जाएगा। ओके, अब मैं चाहता क्या हूं, देखो हम चाहते हैं कि जो हमारे कैमरा पॉइंट की पोजीशन है वो हमारे मेन कैमरा को असाइन हो जाए। ओके, क्योंकि हमें हमारे कैमरा पॉइंट की पोजीशन पर हमारे मेन कैमरा को सेट करना है, ठीक है। तो उसे मैं कैसे अचीव करूंगा, उसके लिए हम क्या करेंगे, अपडेट मेथड के अंदर आएंगे एंड यहाँ पर सबसे पहले हमें हमारे मेन कैमरा की पोजीशन चाहिए और मेन कैमरा की पोजीशन हम कैसे गेट कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन की हेल्प से, क्योंकि जो हमारी ये ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन है वो किस ट्रांसफॉर्म को रिप्रेजेंट करेगी, हमारी फॉलो कार स्क्रिप्ट के गेम ऑब्जेक्ट की ट्रांसफॉर्म को। और फॉलो कार स्क्रिप्ट कहां पर लगी हुई है, हमारे मेन कैमरा के ऊपर, ठीक है। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारे पास इस ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन से हमारे मेन कैमरा की पोजीशन आ जाएगी। अब मैं इसको असाइन कर दूंगा किसकी position, camera point transform dot position, ठीक है, दैट्स इट. अब मैं इसे कंट्रोल सेव करूंगा। अगेन देखो मैं हमारे Unity गेम इंजन पे आऊंगा एंड अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं, अब देखो कि अब अगर मैं हमारी कार को मूव करता हूं तो जो हमारा मेन कैमरा है वो भी हमारी कार के साथ साथ ही मूव करेगा एंड यही हमें चाहिए था। एंड इसे देखो हम हमारे सीन व्यू में देख सकते हैं कि देखो जो हमारा मेन कैमरा है वो हमारी कार के साथ साथ मूव करता है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखो जो हमारा कैमरा पॉइंट है वो हमारी कार का चाइल्ड गेम ऑब्जेक्ट है, तो वो हमारी कार के साथ साथ मूव करेगा। एंड हमने हमारे मेन कैमरा को कहा कि वो इस कैमरा पॉइंट की पोजीशन पे रहे, तो इसलिए वो भी हमारी कार के साथ साथ मूव होता है। एंड अब देखो अगर मैं इस कैमरा पॉइंट की पोजीशन को थोड़ा सा भी चेंज करता हूँ, देखो कैमरा पॉइंट की पोजीशन को मैं चेंज करता हूँ तो देखो हमें गेम व्यू में भी चेंज देखने को मिलेगा, क्योंकि हमारा मेन कैमरा उसी पोजीशन पर पहुंच जाएगा जिसके ऊपर हमारा कैमरा पॉइंट है। तो हम इसे थोड़ा सा चेंज कर लेंगे जैसा हमें चाहिए, तो हम इसे अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। देखो सीन व्यू में आएंगे, कैमरा पॉइंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। एंड हम क्या करेंगे, जो हमारे कैमरा पॉइंट की पोजीशन है इसे हम थोड़ा सा चेंज कर लेंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसकी जो वाई पोजीशन है इसे हम कर देंगे 1.4, ओके। एंड जो इसकी जेड पोजीशन है इसे हम कर देंगे माइनस थ्री पॉइंट फाइव, ओके। अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखो जो हमें कैमरा एंगल देखने को मिलेगा वो काफ़ी सही है एंड यही हमें चाहिए, ठीक है। लेकिन अभी ना हमें एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। देखो हमारा यहाँ पे कितना सारा जिटर देखने को मिलता है और ये जिटर हमारे Camera Movement में देखने को मिलता है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जो हमारी ये जिटर है इसे सॉल्व करना पड़ेगा। उसके लिए अभी तक मुझे लग रहा था कि इसका सोल्यूशन क्या है कि यहाँ पर देखो जो हमारी फॉलो का स्क्रिप्ट है एंड यहाँ पर हम अपडेट मेथड यूज़ कर रहे हैं हमारे कैमरा की मूवमेंट के लिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम फिक्स्ड अपडेट मेथड को यूज़ करते हैं एंड इसे कंट्रोल सेव करते हैं, अगेन देखो हम Unity गेम इंजन पे आते हैं एंड अब अगर हम प्ले बटन के ऊपर क्लिक करते हैं, अब जो हमें देखो हमारे Camera Movement देखने को मिलेगी अब वो काफ़ी स्मूथ है, लेकिन अभी भी ना हमें थोड़ा थोड़ा जिटर देखने को मिलेगा, ओके। तो इस जिटर को भी हम सॉल्व करेंगे, लेकिन उससे पहले एक प्रॉब्लम हमें और देखने को मिलेगी कि जो हमारा देखो कैमरा है ना वो कुछ ज़्यादा ही हमारी कार से चिपक के चलता है और ये हमें नहीं चाहिए। हम चाहते हैं कि इसमें थोड़ा डिले हो, तो उस डिले को हम कैसे अचीव करें। देखो हम चाहते हैं कि जो हमारा मेन कैमरा है, ओके, वो हमारे कैमरा पॉइंट की पोजीशन पर आने के लिए थोड़ा टाइम लगाए, ना कि उससे चिपक के चले। तो इसे हम कैसे सॉल्व करें, देखो इसके लिए अभी तक जो मैं यूज़ कर रहा था वो था vector three dot lerp method delay लगाने के, लेकिन इस मेथड की वजह से भी हमारे पास जो Camera Movement में थोड़ा सा जिटर रह जाता है वो सॉल्व नहीं होता है। तो उसके लिए हमने फाइंड किया एक न्यू मेथड जो कि था vector three dot smooth damp, जो कि काइंड ऑफ हमारे vector three dot lerp method जैसे ही है। तो हम क्या करेंगे, vector three dot smooth damp method को यूज करेंगे हमारी Camera Movement में डिले लगाने के लिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अगेन हम हमारी फॉलो कार स्क्रिप्ट में आएंगे एंड यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर हम कर रहे थे transform dot position equal to camera point transform dot position, यानी कि हम हमारे मेन कैमरा की पोजीशन को कैमरा पॉइंट की पोजीशन असाइन कर रहे थे, जिसकी वजह से हमारा मेन कैमरा उस कैमरा पॉइंट की पोजीशन पर जाके चिपक जाता था और हमें वो नहीं चाहिए, हमें यहाँ पर डिले चाहिए। तो डिले को मैं कैसे अचीव करूंगा, उसके लिए यहाँ पर जो हम ये लिख रहे हैं इसे हम कर देंगे कट एंड इसकी जगह पर हम लिखेंगे देखो वेक्टर थ्री डॉट वही मेथड जो मैंने आपको बताया था स्मूथ डैम्प एंड उसके बाद पेरेंथेसिस एंड सेमी कॉलन, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं स्मूथ डैम्प मेथड के बारे में कि इसकी पेरेंथेसिस में हम क्या देते हैं। देखो जो हमारे ये मेथड है, इस मेथड के अंदर हम क्या पेरेंथेसिस देते हैं, सबसे पहले देते हैं करंट पोजीशन, उसके बाद देते हैं हम टारगेट पोजीशन जहां पर उसे पहुंचाना है, उसके बाद आती है वेलोसिटी एंड then आता है टाइम कि जितना टाइम का हम डिले लगाना चाहते हैं। ओके, तो हम क्या करेंगे, यहां पर आएंगे इसके पेरेंथेसिस में सबसे पहले हम किस पोजीशन को देंगे, हमारे कैमरा की एग्जिस्टिंग पोजीशन को, जो कि है ट्रांसफॉर्म डॉट पोजीशन। उसके बाद हम देंगे वो पोजीशन जहां पर उसे पहुंचाना है, जो कि है camera point transform dot position. Okay, अब नेक्स्ट आती है हमारे पास वेलोसिटी। अब जो वेलोसिटी है उसे हमें नहीं छेड़ना है, तो हम क्या करेंगे, टॉप पर आएंगे एंड यहाँ पर हम एक वेरिएबल क्रिएट करेंगे प्राइवेट, ठीक है, एंड उसे हम टाइप देंगे वेक्टर थ्री एंड नेम उसे हम क्या देंगे वेलोसिटी एंड उसे मैं इक्वल टू कर दूंगा vector three dot zero. Okay, and उसके बाद सेमी कॉलन। ओके, अब हम क्या करेंगे, जो हमारी ये वेलोसिटी है इस वेरिएबल को मैं यहाँ से कॉपी करूंगा एंड यहाँ पर उस वेलोसिटी को मैं पास करूंगा। कैसे मैं पास करूंगा, सबसे पहले लिखूंगा रेफ जो कि कीवर्ड है एंड उसके बाद हम पास करेंगे वेलोसिटी वेरिएबल को एंड उसके बाद हम लगाएंगे कॉमा एंड then हम यहाँ पर देंगे टाइम, जितने का डिले हम लगाना चाहते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम टाइम कितना देंगे फाइव एफ एंड उसके बाद इसे मल्टीप्लाई कर देंगे टाइम डॉट डेल्टा टाइम, ठीक है, एंड that's it, इतना हमें करना है। अब हम क्या करेंगे, इसे कंट्रोल सेव करेंगे देखो, एंड अब देखो अगेन देखो हम हमारे Unity गेम इंजन पे आते हैं एंड अब देखो अगर मैं प्ले बटन के ऊपर क्लिक करता हूं, अब हमें जो हमारे Camera Movement देखने को मिलेगी वो हम देख सकते हैं कि अब जो हमारा कैमरा है वो हमारी कार से चिपक के नहीं चलता है, उसमें हमें डिले देखने को मिलता है एंड यही हमें चाहिए था। एंड इसी के साथ ही हमें हमारी Camera Movement में कोई भी जिटर देखने को नहीं मिलता है, वो बहुत ही स्मूथली काम कर रहा है। लेकिन अभी ना एक प्रॉब्लम और देखने को मिले कि अगर मैं हमारी गाड़ी को फास्टली किसी भी डायरेक्शन में टर्न कर देता हूं तो हमारी गाड़ी पलट जाती है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन हम फाइंड करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि थोड़ा सा तो क्लिफ हैंगर छोड़ना पड़ेगा ना। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ ली हैं तो इतना काफ़ी है।
नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे सेंटर ऑफ मास के बारे में एंड उसकी हेल्प से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। एंड इसके अलावा हम हमारी कार को ब्रेकिंग सिस्टम भी प्रोवाइड करेंगे एंड हमारे इस car controller को कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो and I will see you guys next time.